में साहस भरता है, गिरकर चढ़ना, चढ़कर गिरना आखिर ना करता है। आखिर उस नन्ही चींटी की मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आप तहे दिल से आपके अपने परिवार SSC Coaching by Oliveboard में। और आज मैं एसएससी मेंस और सीएचएसएल सीजीएल सभी के बहुत ही खूबसूरत और सुंदर प्रश्न लेके आया हूं। आप, आपसे विनम्र निवेदन है, फटाफट क्लास को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आज की क्लास बड़ी खूबसूरत, शानदार, सुंदर और निम्मन होने वाली है। जी हाँ, तो एक बड़ा ही प्यारा शब्द है निम्मन, हमारे यहाँ बोला जाता है। और एक बात और है कि तो रूठ जइबू तो हम जियब कैसे, अपन फाटल करेजवा के सीयब कैसे। तू ही तो सोना के सुराई हमर जान, तू टूट जइबू तब पानी पियब कैसे। शुरू करते हैं आज की क्लास को। आप लोग फटाफट क्लास को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों, अपने मित्रों के साथ, ताकि सभी को सुंदर और खूबसूरत सा, सुंदर और खूबसूरत सा लाभ मिल सके। फटाफट करिएगा प्लीज। हाँ जी, क्लास तो लाइव है जी, बिल्कुल लाइव है। सागर यादव कह रहे हैं good afternoon sir, good afternoon सभी को, गुड वाला आफ्टरनून। आप प्लीज हाँ, जय श्री श्याम, श्याम बाबा का नाम लेते हुए क्लास को शुरू करते हैं। आइए, सबसे पहले तो हमारा सवाल है वो है A cube plus B cube. बहुत ही प्यारा सवाल है। A cube plus B cube के मान क्या होगा अगर ए प्लस बी का मान दे रखा है और आपको A square plus B square की वैल्यू दे रखी है। ये SSC CHSL plus two level के परीक्षा में पूछा जाने वाला सवाल है। आप जल्दी से इस सवाल को करके दिखाओगे, क्विक। हाँ जी सर, सभी लोग फटाफट सेशन को ज्वाइन कर लीजिए। सारे लोगों से एक विनम्र निवेदन है कि फटाफट सेशन को ज्वाइन कर लीजिए। जी हाँ, बहुत बढ़िया, धीरे धीरे लोग जुड़ना शुरू हो गए, बहुत अच्छी बात है। देखिए, सबसे पहले मैं आपसे दो तीन बातें कहना चाहूंगा। पहली बात तो ये है कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड हर वर्ष सवाल पूछे जाते हैं और अगर आप इसको सही ढंग से करोगे ना तभी सवाल बन पाएगा। आइए, रघु जी कह रहे हैं सवाल का उत्तर पंचानवे नाइन्टी फाइव होगा। रघु जी, अगर आपने कल के सेशन को देखा होगा तो आपके लिए ये आज बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। पूछिए क्यों? क्योंकि कल के सेशन से बहुत हद तक रिलेट कर रहा है ये। आइए, कल के सेशन में अगर आपने देखा होगा तो आपको एक बात पता होगी कि हम लोग एक चीज सीख रहे थे कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर में अगर मैं टू ए बी को घटाता हूं तो मेरे को मिलता है A square plus B square. आप कहेंगे हाँ सर। और कल के सेशन में हमने ये भी जाना था कि A cube plus B cube की जो वैल्यू होती है वो होती है ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A plus B.
आपने कहा हाँ, ये हमें ये भी पता था। जी हाँ, लास्ट क्लास में हमने ये दोनों चीजों पे चर्चा खूब अच्छे से कर ली थी कि, अ, हमारा ए बी क्या होता है, ऑब्वियसली बात है A square plus B square क्या होता है, ये सारी चीजों पे हमने खूब चर्चा करी थी। रघु भाई कह रहे हैं, कुछ कह रहे हैं क्या? अच्छा अच्छा अच्छा, ये कह रहे हैं कि यार ए प्लस बी अगर फाइव है तो भाई A cube plus B cube जो हमेशा पांच का मल्टीपल होगा, ये बच्चा ऐसा कह रहा है। देखते हैं कितना सही और कितना गलत है और आपका लॉजिक कितना सही है, आप सही बोल रहे हो गलत बोल रहे हो, सारी बातों पे चर्चा करेंगे। प्लीज आप लोग यहाँ पे ध्यान से देखें, अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर, जो ऑब्वियसली बात है ए प्लस बी का मान दिया है, अगर हमें एक और यहाँ टू माइनस से टू ए बी घटाएंगे ए स्क्वायर बी स्क्वायर आएगा। हमें जो निकालना है वो ultimate A cube plus B cube निकालना है, हमें ये निकालना है। इसके लिए हमें पार, हमारे पास क्या क्या है वो हम जान लेते हैं। तो ए प्लस बी है, हाँ जी सर ए प्लस बी है, ये पांच है, हम यहाँ पे पांच का क्यूब लिख सकते हैं। माइनस माइनस का माइनस, तीन का तीन, ए बी हमारे पास मौजूद नहीं है बिल्कुल, लेकिन ए प्लस बी मौजूद है, ये क्या है पांच। अगर हम गलती से भी ए भी निकाल लेते हैं, ए गुणा बी निकाल लेते हैं, हम बहुत ही इजी तरीके से A cube plus B cube का वैल्यू फाइंड आउट कर पाएंगे। आप कहेंगे हाँ सर, वो ए बी निकलेगा कैसे? वो ए बी निकलेगा इस एक्स्ट्रा डेटा से। ये A square plus B square इसीलिए दिया है ताकि आप A square plus B square बराबर होता है ए प्लस बी का whole square minus two A B. आपको A square plus B square पता है? हाँ सर पता है, ये इक्कीस है। आपको सर ये पता है ए प्लस बी पता है? हाँ सर ये पांच है। तो पांच के स्क्वायर में अगर टू ए बी को आप घटा रहे हो तब ना आप इक्कीस पा रहे हो सर। आप कहेंगे हाँ सर आप बिल्कुल सही कह रहे हो। तो उसी प्रकार से मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, मैं पहले यहां पे एक बॉर्डर बना देता हूं ताकि वो क्लियर हो सके। मैं यहां पे एक बात कहना चाहता हूं मेरे प्यारे मित्र, अगर आप ध्यान से देखो इस बॉक्स को, रेड वाले बॉक्स को, इस रेड वाले बॉक्स में आप यहां से क्या निकाल पाओगे? टू ए बी निकाल पाओगे। ये टू ए बी उधर जाएगा तो ये प्लस का टू ए बी बन जाएगा, और यहां बराबर का बराबर छोड़ दो, ये पांच का स्क्वायर पच्चीस में से इक्कीस गया चार, टू ए बी का वैल्यू चार, तो ए बी की वैल्यू क्या हो जाएगी टू। और जैसे ही आपने ए बी की वैल्यू को टू माना और यहां पे निश्चित तौर पे टू जैसे ही पुट किया, वैसे आप पाओगे 125 माइनस तीस, और 125 में से 30 जाएगा पंचानवे, सवाल को उत्तर 95, ऑप्शन नंबर कौन? Option number A. और जो बालक कह रहा था पांच का मल्टीपल वाली बात, वो बिल्कुल सही है, इसीलिए क्योंकि आप ध्यान से देखोगे कि ए प्लस बी के क्यूब में से three A B, three A B into A plus B को घटाना, यानी ultimate A plus B common है। ए प्लस बी का हमेशा मल्टीपल में A cube plus B cube होगा, और ये कहानी ए स्क्वायर बी स्क्वायर में नहीं लगेगी, इसीलिए क्योंकि यहां ए प्लस बी कॉमन नहीं होता है। ठीक है, अगला सवाल, सवाल नंबर दो देखिएगा, लिख रखा है x plus y plus z equals to zero. ये आपको दिख तो रहा है ना, एक बार कमेंट कर देना दिख रहा है ठीक से कि नहीं। X plus y plus z equals to zero, तो निकालना है three y square plus x square plus z square divided by two y square minus x z की वैल्यू क्या होगी। क्विक जल्दी करना भाई, भाई यहाँ पे रघु जी केवल सवाल को उत्तर दे रहे, बाकी लोग कहाँ हैं सर? सर सभी लोग आ जाओ सर, कहाँ हो सर सभी लोग? जितने भी बालक हैं हमारे पास वो सभी लोग आ जाइए और सेशन को शेयर कर दीजिएगा अगर आपका मन करे तो शेयर करने का। ना मन करे कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आपका मन करे तो कर देना यार, प्लीज यार, अच्छा लगता है सर जब आप शेयर करते हैं तो। हाँ सर बताइए। आइए हम आपको सिखाते हैं कि यार बनेगा कैसे। इस तरीके के सवाल को हम वैल्यू पुटिंग कहते हैं। अब पहले ये जानिए कि आखिर वैल्यू पुटिंग है क्या। सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि आप कहेंगे यहां कि x प्लस वाई और प्लस z इन सभी का मान शून्य के बराबर। आप कहेंगे जी सर बिल्कुल शून्य के बराबर। अगर x plus y plus z की वैल्यू जीरो के बराबर है तो आपको ये वाला फाइंड आउट करना है। आप मुझे एक बात बताओ, x plus y plus z literally अगर जीरो के बराबर है तो आपको ये फाइंड आउट करना है। आप जो फाइंड आउट करना चाह रहे हो ये ये वाला टर्म फाइंड आउट करना चाह रहे हो। आप कहोगे हाँ। आप कुछ मत करो, आप आंख बंद करके अल्टीमेट सोचो आपके पास इक्वेशन क्या है। इक्वेशन केवल एक है और वो एक इक्वेशन ये कहता है कि x plus y plus z zero होगा, और कुछ कहता है वो इक्वेशन नहीं सर। आगे देखना एक बात और, अगर आप थोड़े भी दिमाग वाले बालक हैं तो आप बड़े प्यार से कहेंगे आप आंख बंद करके एक्स वाई जेड की कुछ भी वैल्यू पुट कर दो। ऐसे तो मुझे साफ पता चल रहा है किस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, लेकिन स्टिल फिर भी आप आंख बंद करके x plus y plus z की वैल्यू पुट कर दो। जब आप x plus y plus z की वैल्यू पुट करोगे तो आप आंख बंद करके कुछ भी पुट कर सकते हो, टू माइनस वन और माइनस वन पुट कर दो, या वन जीरो माइनस वन आप ऐसा पुट कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप यहां पे कुछ भी पुट करिए, आपको मन कर रहा है पुट करने का कि zero one minus one put करना, कर दो। आप कुछ भी पुट करिए, बस ऐसा पुट करिए कि तीनों को जोड़ने पे शून्य आ जाए, तीनों को जोड़ने पे जीरो आ जाए, और कुछ नहीं मुझे चाहिए। एक और सवाल आपका ये इंतजार कर रहा है ऐसा, यहां पे देख लेना, एक और इंतजार कर रहा है। एक बात और आप सोच रहे होंगे तीनों को जीरो क्यों नहीं मान रहे हो, तो तीनों को जीरो इसलिए नहीं मानेंगे क्योंकि नीचे में जीरो नहीं मैं होने चा-, देना चाहता हूं। अगर नीचे वाला आइटम जीरो हुआ तो इनफाइनाइट चला जाएगा, वो नहीं जाने देना चाहता हूं मैं। इसलिए अब बातों को समझिए, आप एक्स वाई जेड की ऐसी वैल्यू पुट करना कि भाई साहब तीनों को जोड़ने पे जीरो आ जाए, लेकिन नीचे किसी भी टर्म में जीरो ना हो। तो सबसे सेफ टर्म है दो माइनस एक और माइनस एक पुट करना। अब देखिए मैं क्या करता हूं, मेरा कमाल देखना, मेरा कमाल देखना, मेरा कमाल देखना, मेरा कमाल देखना। मैं क्या करने वाला हूं, मैं आंख बंद करके यहां पे सारी वैल्यू पुट करूंगा। सबसे पहले तीन गुणा वाई का स्क्वायर यानी तीन गुणा माइनस एक का स्क्वायर एक, फिर क्या है, प्लस एक्स स्क्वायर, भाई साहब एक्स के जगह दो है यानी दो का स्क्वायर चार, प्लस वाई जेड का स्क्वायर, जेड का जगह माइनस वन है, माइनस वन का स्क्वायर वन, बटा दो गुना वाई वाई का स्क्वायर, दो का तो छोड़ दो, वाई की वैल्यू माइनस वन है, माइनस वन का स्क्वायर वन। और फिर क्या है, माइनस एक्स गुना जेड, माइनस का माइनस छोड़ो, एक्स गुना जेड आखिर है क्या सर, एक्स आपका दो है, जेड आपका माइनस वन है, दोनों को गुणा करेंगे सर माइनस टू आएगा, यानी माइनस ऑफ माइनस टू। ये देखिए सर यहाँ पे क्या है सर, तीन गुणा एक तीन, तीन चार सात, सात और एक आठ ऊपर हो गया, बटा ये देखिएगा सर, ये समझिएगा, दो गुणा एक दो और minus of minus two plus two होता है सर, तो सर ये दो और दो हो जाएगा चार, आठ बटा चार सवाल का उत्तर दो, ऑप्शन नंबर ए सवाल का उत्तर है। ऑप्शन नंबर कौन, ऑप्शन नंबर ए सवाल का उत्तर है, दो सवाल का उत्तर है। अगर आप यहाँ पे कोई और भी वैल्यू पुट करें वन जीरो और माइनस वन तब भी चलेगा। रघु भैया आपके सवाल का उत्तर बिल्कुल सही है, दो कह रहे थे, दो इस सवाल को भी उत्तर दो होगा, लेकिन इस सवाल का उत्तर क्या होगा, इस सवाल का उत्तर क्या होगा जी? एक स्पेशल क्वेश्चन आपके तरफ, हमारे तरफ से आपके लिए, बताइए इस सवाल का उत्तर क्या होगा, क्विक। बच्चा कह रहा है अलजबरा क्लास कब कराओगे? बिल्कुल करा देंगे यार, बेसिक से करा देंगे, परेशान ना हो। पहले जो मैं अभी सिखा रहा हूं उसको तो सीखो, अभी बेसिकली चीजों को तो सीखो, एक एक चीज जो आपको आता है वो सीखते जाओ, परेशान ना हो। आपको मैंने मतलब थोड़ा सा शहंशाह नहीं बना दिया तो मजा नाम निशांत कुमार शाह नहीं। चलो यार जल्दी कर लो। क्या sir, hi hook hi hook hi hi, एक लड़की मेरे सामने मेरा दिल ले जाए जाए जाए, जल्दी सवाल को उत्तर बनाओ। रघु भाई सवाल को उत्तर एक कह रहे, भाई साहब जो आप कह रहे थे, क्या नाम है आपका, मिक्सा डेवा, मिक्सो डेवा, जो भी नाम आपका, क्षमा चाहूंगा अगर आपका नाम मैंने गलत ले लिया हो तो। आप प्लीज इसको थोड़ा पुट करने की कोशिश करो ना यार, पुट करो ना, दो एक माइनस एक कुछ भी पुट करो ना, बस तीनों को जोड़ के जीरो आना चाहिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। रघु भैया ने सवाल को उत्तर एक का। और कोई है बालक आपके अलावा? कोई भी बालक, एक और बालक भी हो तो सवाल को उत्तर दे दे। हाँ सर, आप लोग का आप, अब क्लास खत्म होने के बाद आओगे क्या तुम लोग जी? काजल कह रही है सवाल को उत्तर एक होगा, बहुत बढ़िया। देखिए आप यहाँ पे ना नंबर ले लो, दो माइनस एक और माइनस एक, मैंने ले लिया। अब सबसे पहले ए का स्क्वायर, ए का स्क्वायर बच्चा बच्चा जानता है कि ए का स्क्वायर चार है, आंख बंद करके चार लिख दो। माइनस बी गुणा सी, सर माइनस का माइनस, बी गुणा सी क्या होगा, माइनस गुणा माइनस वन वन, यानी चार माइनस एक ऊपर, नीचे बी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर यानी माइनस वन का स्क्वायर वन होगा, माइनस का माइनस छोड़ दीजिए। अब ध्यान से देखिए सी गुणा ए क्या होगा, सी के जगह माइनस वन, ए के जगह दो, दो गुणा माइनस वन माइनस टू होता है, यहां माइनस टू पुट कर दीजिए। सर चार में से एक गया तीन, sir minus of minus two plus two होगा, और प्लस टू और वन हो जाएगा थ्री, तो तीन बटा तीन, यही तो सवाल का उत्तर एक है। ऑप्शन नंबर कौन, ऑप्शन नंबर ए, ना इससे कम ना इससे ज्यादा, एग्जैक्ट सवाल का उत्तर ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए, सवाल नंबर तीन देखिएगा, बड़ा ही प्यारा सवाल है, जल्दी करके देखना। सवाल नंबर तीन देखना, बड़ा प्यारा सवाल है। एक छह पांच, ध्यान से भाई साहब, एक छह छह पांच तीन सात आठ नौ, अगर इसकी पावर में थ्री एक्स प्लस टू देता हूं, क्या देता हूं, three x plus, sorry three x, two x plus three देता हूं, तो भाई इसके यूनिट प्लेस पे क्या आएगा, इकाई अंकों पे क्या आएगा। आपका समय शुरू होता है अब, तीस सेकंड का मौका, क्विक थर्टी सेकंड का मौका आपको करके दिखाना है। आप प्रेम पूर्वक करके दिखाओ यार। सर अच्छा नहीं लगता है सर जब आप सेशन नहीं पे नहीं आते हैं सर, थोड़ा बुरा लग जाता है सर, तो थोड़ा सा सर, और सेशन में लाइक भी कर दीजिएगा सर आपका मन करे तो। बहुत बढ़िया, बच्चे सवाल का उत्तर नौ कह रहे हैं, देखते हैं कितने हद तक आपका सवाल का उत्तर सही है। देखिए समझिएगा सर, सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि आप नौ के बारे में जानिए। अगर नौ की पावर किसी भी नंबर का इकाई अंक नौ आता है, नौ की पावर अगर कोई इवन नंबर हो तो याद रखिएगा इकाई अंकों पे आपको एक मिलेगा, और अगर नौ की पावर अगर इकाई अंकों पे नौ है और उसकी पावर कोई ऑड नंबर आ रहा, कोई विषम संख्या आ रही हो, तो याद रखिए अगर कोई विषम संख्या आएगी तो इसके इकाई अंकों पे एग्जैक्ट नौ ही मिलेगा। अब आपको यह विश्लेषण करना है, यहां पे जितना भी बड़ा नंबर दिख रहा है इसके इकाई अंकों पे नौ आ रहा है, इस पूरे नंबर की पावर टू एक्स प्लस थ्री है और इसके इकाई अंकों पे एग्जैक्ट नौ हमें दिख रहा है। दिख रहा है ना सर एग्जैक्ट नौ? आप कहोगे हाँ सर एग्जैक्ट नौ दिख रहा है। और नौ की पावर क्या है? ये नौ की पावर है टू एक्स प्लस थ्री। अगर आप ये विश्लेषण कर रहे हैं कि ये टू एक्स प्लस थ्री क्या है तो हमारा काम बन सकता है। सर आप सोचिए कि अगर ये two x plus three odd है कि इवन है, ये समझते हैं। सर दो में एक्स में दो की गुणा हो रही है, सर एक्स में दो का गुना हो रहा है, इसका मतलब टू एक्स एक इवन नंबर है, एक सम संख्या। दुनिया के किसी भी नंबर है दो से गुणा करोगे वो हमेशा इवन नंबर आएगा। आप कहोगे हाँ सर। और जैसे ही आप उस इवन नंबर में तीन जोड़ोगे तो वो एक विषम संख्या बन जाएगा, वो एक ऑड नंबर बन जाएगा। आप कहोगे हाँ जी सर, ऑड नंबर बन जाएगा सर। अब आप बताओ ये नौ की पावर ऑड नंबर है और आपको पता है नौ की पावर अगर ऑड नंबर होगा तो इकाई अंकों पे एग्जैक्ट नौ आएगा। ऑप्शन नंबर कौन? Option number D. हाँ रघु भाई ने कहा है नौ की power two x is always unit digit one and नौ की पावर एक ऑड होगा तो भाई साहब ऑलवेज नाइन होगा। एग्जैक्टली वही कहानी है, बिल्कुल वही सेम टर्म पे इस सवाल को बनाया गया है, बस थोड़ा सा आपकी बुद्धिमत्ता का प्रयोग करना था यहाँ पे, बाकी ये सवाल बहुत ही इजी था। सर आप एक और सवाल आ चुका है, लिखा गया है sec x plus tan x अगर पी है तो सेक एक्स की वैल्यू क्या होगी। आपका समय शुरू होता है अब, जल्दी हमें बताएं। टू पी होगा, पी स्क्वायर माइनस वन होगा, p square minus one divided by p या p square plus one divided by p. बहुत जबरदस्त तरीके से बताइए। वैसे इसमें एक पॉइंट मिसिंग है, मैं जो वो पॉइंट मिसिंग है वहां पे मैं लिख देता हूं, यहां पे हर जगह नीचे में टू पी होगा, ये अब सही है, करो। मतलब नीचे में हर जगह टू पी होगा, यहाँ भी टू पी होगा, यहाँ भी टू पी होगा। ये ऐसे ऐसे, रुको थोड़ा और पतला कर दूं और यहाँ पे दोनों जगह टू टू कर दूं, यहाँ भी टू और यहाँ भी टू। अब बनाओ, हाँ करो। रघु कह रहे सवाल का उत्तर डी होगा, श्योर हो ना डी होगा? सोच लो भाई रघु भाई, फिर पलटने नहीं दूंगा। और रघु भैया के अलावा और भी लोग जो है वो उत्तर दें यार, आप जल्दी से उत्तर दीजिए, रुकना नहीं है सर, यही तो मजेदार चीज है। और आप में से किसी का सेशन लाइक करने का दिल हो तो लाइक कर देना, ना दिल हो कोई बात नहीं सर। हाँ जी जल्दी करना, आ जाइए। देखिएगा सबसे पहले मैं आपसे ये कहने वाला हूं कि आप पूरी दुनिया को पता है कि sec x plus tan x अगर p है तो याद रख लेना ठीक इसका उल्टा, यानी कि sec x minus tan x की वैल्यू एक बटा p होगी, एकदम उल्टा। अगर ये आठ तो ये एक बटा आठ, अगर ये नौ तो ये एक बटा नौ, अगर ये ग्यारह तो ये एक बटा ग्यारह। समझ रहे हैं ना मेरी बात को? आप कहेंगे हाँ जी सर। आप देख लो sir, sec x plus tan x p है तो sec x minus tan x एक बटा p होगा। क्या होगा? एक बटा p होगा। जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो sec x plus sec x two sec x होगा, और जब इन दोनों को जोड़ोगे तो tan x में से tan x plus tan x minus tan x कभी जुड़ेगा नहीं, घट जाएगा, खत्म हो जाएगा, बराबर। ये हो जाएगा p plus एक बटा p। आप कहेंगे हाँ। आप थोड़ा और समझदार होंगे तो p को अगर आप नीचे एलसीएम लीजिएगा तो देख सकते हैं ये p गुणा p, p का स्क्वायर हो जाएगा और प्लस क्या हो जाएगा वन, यानी आप कह सकते हैं कि टू सेक एक्स बराबर है p का square one plus divided by p। तो सेक एक्स की वैल्यू क्या होगी? तो सेक एक्स की वैल्यू हो जाएगी p का square plus one divided by two p. P का square plus one divided by क्या हो जाएगी? Divided by two p. And we can easily say the answer of this question will be option number D. अगला सवाल के लिए कौन-कौन तैयार है? क्योंकि अगला सवाल बिल्कुल इस पे सेम होने वाला है, बिल्कुल इसके कॉन्सेप्ट पे होने वाला है। फिर से मैं बोल दूं, the question is monthly comes under the boats and stream. हाँ, बोट एंड स्ट्रीम में ये होता है, ऑब्वियस सी बात है। बोट एंड स्ट्रीम में आप जब अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम की बात करोगे, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर दो तो आप कह सकते हो। लेकिन ये वाली बात यहाँ पे मेरे को जमी नहीं कि वहां से आप यहाँ रिलेट कर रहे हो, व्हाटएवर, कोई बात नहीं। रघु भैया आते हैं, आगे बढ़ते हैं। वैसे मुझे मेरा आपसे एक सवाल है कि जितने लोग हमसे अभी जुड़े हैं वो याद रखिएगा, अगले क्वेश्चन का उत्तर सबको देना है, क्योंकि आपको पता है कि sec x plus tan x p है तो sec x minus tan x क्या होगा, एक बटा p। अगला सवाल, sec x plus tan x सात है तो sec x minus tan x, sorry, sec theta plus tan theta अगर सात है तो sec theta minus tan theta क्या होगा, एक बटा चौदह, एक बटा सात, सात या एक। ऑप्शन नंबर बताना ए बी सी डी कौन सा भाई साहब, ए बी सी डी कौन सा? मजा नहीं आया सर, मजा नहीं आया। इस सवाल को उत्तर एक एक बालक देगा। आय हाय, तू रूठ जइबू त हम जियब कैसे, अपन फाटल करेजवा के सियब कैसे। तू ही तो सोना के सुराई हमर जान, तू टूट जइबू त पानी पियब कैसे। रघु भैया के सवाल को उत्तर एक बटा सात है। बाकी लोग कहाँ हैं सर? बाकी लोग कहाँ हैं सर? जल्दी से सवाल को उत्तर दे दीजिए, जल्दी से सवाल को उत्तर दे दीजिए। केवल रघु भैया के सवाल को उत्तर है, बाकी कहाँ है? काजल गेरी सवाल को उत्तर भी होगा, बिल्कुल सही है बेटा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। और कौन है सर? और कौन है? बी एक बटा सात, बहुत सही, बहुत बढ़िया। और भी कोई है सर? सर भाई सब, sir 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 जल्दी सर सवाल को उत्तरवा दे दीजिए ना सर, सर ना आ जाओ सर। एक बटा सात बढ़ो आगे। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो एक और हमारे पास सवाल आ चुका है। ये हमारे ट्रिग्नोमेट्री का ही सवाल है, लेकिन हम इसे कैसे बनाएंगे? Exactly sec square theta minus tan square theta one होता है और a square minus b square बराबर ए प्लस बी गुना ए माइनस बी बराबर वन, तो ए प्लस बी बराबर होगा one by A minus B, इसीलिए ऐसा होता है। उनका कहना बिल्कुल सही है कि अगर ये इसका उल्टा नहीं रहा ना तो दोनों गुनाहों के वन बनेगा नहीं, और क्योंकि फॉर्मूला होता है sec square theta minus tan square theta one. अ, सवाल का उत्तर पांच नंबर के सवाल का उत्तर रघु भैया कह रहे एक होगा, देखते हैं। वैसे हम लोगों ने पांच नहीं टोटल सात सवाल करे। देखिएगा, अ, पहले तो आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो हम यहाँ, अगर आप यहाँ ध्यान, ध्यान से देखोगे तो मैं x के जगह को अपने मन से वैल्यू पुट कर दूंगा, अपने मन से वैल्यू पुट कर दूंगा x का। अब क्या वैल्यू पुट करूंगा वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं पुट करने वाला हूं। देखो मैं सोच ये रहा हूं कि इसको सॉल्व करने से बढ़िया है अगर इसको मैं लंबा चौड़ा खींच के ले जाऊं, साइन एक्स कॉस एक्स इधर उधर करूं, उतने देर में मैं जितना अपना मत्था पेची करूंगा ना उससे बढ़िया है मैं वैल्यू पुट कर दूंगा। मैं एक्स के जगह 45 डिग्री पुट कर देता हूं। अगर मैं x के जगह 45 डिग्री पुट करूंगा तो आपको पता है कि कॉस 45 और साइन 45 दोनों सेम होता है। जी हाँ, 45 डिग्री पे कॉस थीटा और साइन थीटा तो सेम होता है। अगर मैं थीटा की वैल्यू 45 रखता हूं, x की वैल्यू 45 रखता हूं, तो उस केस में साइन एक्स बराबर कॉस एक्स है ना भाई। आप कहोगे आपका प्रश्न है कॉसेक बटा साइन एक्स यानी कि एक, और प्लस कॉस एक्स बटा साइन एक्स बटा कॉस एक्स यानी फिर से एक, जो कि बराबर है किसके, जो कि बराबर है दो के। आपको करना क्या है, आपको करना यह है कि जब भी कभी ऐसा सवाल आता है ट्रिग्नोमेट्री का जहां पे थीटा मिसिंग है, जहां पे थीटा पता नहीं है और इसको सॉल्व करके कुछ उत्तर लाना है, आपको क्वेश्चन में और आंसर में दोनों में एक्स की जगह थीटा पुट कर दीजिए। क्वेश्चन और ऑप्शन जहां पे बराबर हो वही सवाल को उत्तर। जैसे सेक एक्स गुना tan x, देखिएगा सर सेक एक्स सेक 45 डिग्री की वैल्यू रूट टू होती है और रूट टू गुना एक भाई साहब रूट टू। सर यहां देखिएगा रूट टू गुना एक रूट टू, क्योंकि भाई साहब कॉस कॉट 45 क्या होता है, एक होता है, और कॉसेक 45 रूट टू, रूट टू गुना एक यानी रूट टू। सर कॉसेक 45 फिर से रूट टू और कॉट 45 यानी कि एक, ये भी रूट टू है। अब यहां देखिएगा कॉसेक 45 रूट टू, सेक 45 रूट टू और रूट टू गुना रूट टू, सवाल को उत्तर दो हो गया, बन गया सवाल। ऑप्शन नंबर कौन, ऑप्शन नंबर ए। लेकिन एक बात याद रखिएगा, ये तरीका इसीलिए इजाफा किया गया है ताकि आप पेन पेपर का यूज ना करें।
नहीं तो सर इसमें कुछ है नहीं, साइन और कॉस को नीचे कॉमन एलसीएम लीजिएगा, ये साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा दोनों वन, एक बटा sine theta into cos theta क्या हो जाएगा, cosec theta into sec theta बन गया। तो ये कोई बड़ा चीज नहीं है, लेकिन मैं आपसे एक बात कहना चाहूंगा कि ये तरीका इजाफा इसीलिए किया गया ताकि आप पेन पेपर को ना पकड़े, ठीक है, और इसका भी इस्तेमाल करें, मतलब that is the kind of तरीका। समझ रहे हैं मेरी बात को? बढ़े आगे। एक दुकानदार ने 120 क्विंटल गेहूं खरीदा। देखिए एक बढ़िया सवाल है, इसको एक बढ़िया तरीके से मैं बना के दिखाऊंगा। आ, मेरा मन है कि इसको आपको 40 सेकंड का मौका आप लो और इसको करके दिखाओ। 40 सेकंड लीजिए और इसको करके दिखाइए प्लीज। अगर आप में से कोई बालक सेशन को लाइक करना चाहते हैं तो अवश्य कर दीजिएगा, मन करे शेयर करने का तो कर दीजिएगा, नहीं मन करे कोई बात नहीं है। देखिए बड़ा बढ़िया सवाल। एक दुकानदार, समय सीमा आपकी समाप्त हो गई है, आइए, एक दुकानदार 120 क्विंटल गेहूं खरीदता है। आपने कहा हाँ। इस गेहूं के 20% भाग को, देखो 20% का मीनिंग क्या होता है, आप में से कोई बालक अगर क्लास में आते हैं तो वो क्लास में कंटिन्यू बने रहें। अगर आप सोचेंगे कि अभी आए फिर गायब हो जाए तो अच्छा नहीं लगेगा सर। ये हमारा रिक्वेस्ट है कि आप आए हैं तो कॉन्टिन्यूअस मेरे साथ बने रहें, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है ना? ओके, आइए देखिएगा सर, एक दुकानदार, ये बहुत अच्छा सवाल है और प्लीज कॉन्टिन्यूअस देखिएगा। अगर आप आए अभी आए हैं तो इसी सवाल को देख लीजिए, एक नंबर आपका सुनिश्चित हो जाएगा। लिखा हुआ है क्या है यहाँ पे, गौर से देखिएगा। लिखा हुआ है कि 120 क्विंटल हमने गेहूं खरीदा है और इसका 20% भाग, 20% का मतलब एक बटा पांच, यानी अगर टोटल भाग 5 है तो 5 में से एक को हमने क्या किया है, 5 में से एक को हमने 25% हानि पे बेचा है, यानी कि पहले के एक भाग पे हमारा 25% हानि है। अब जो हमारा भाग शेष बच गया, देख ध्यान से देखिएगा, पूरे सौदे में हमें 25% लाभ प्राप्त करना है, यानी टोटल सौदा जो 5 है इसमें हमें 25% का लाभ चाहिए। तो आपको यह बताना है कि बाकी बचे गेहूं को कितने परसेंट लाभ पे बेचे, बाकी बचा गेहूं यानी 4, इसको कितने परसेंट लाभ पे बेचे ये पता नहीं है।
आप कहेंगे मास्टर ये क्या प्रपंच रच दियो, हमको अच्छा नहीं लगा है। आइए एक बार आराम से समझते हैं। लिखा गया है हमारे पास 120 क्विंटल गेहूं है, इसमें से 20% जो है उसको 25% हानि पे बेचा गया है। 20% का मतलब एक बटा पांच, यानी आप कह सकते हैं हमारे पास जितना गेहूं है उसका एक बटा पांच भाग जो है हम हानि पे बेच रहे हैं। कितने के हानि पे बेच रहे हैं? 25% के हानि पे। यानी कुल भाग अगर हमारा 5 है तो 5 में से एक को 25% के हानि पे बेच रहे हैं। आपने कहा हाँ। बाकी के 4 में कितने का लाभ हो ये पता नहीं है। बाकी के 4 में कितने परसेंट का लाभ हो ये पता नहीं है, लेकिन कुल मेरे को जो लाभ चाहिए वो 25% का। आपको बताना है बाकी में कितने का लाभ हुआ। कुछ नहीं किया भाई साहब, एक बटा पांच का मतलब टोटल 5 में से एक को 25% का घाटा पे यानी माइनस पच्चीस, बाकी का 4 पता नहीं, ओवरऑल 25%। देखिएगा सर ये हो जाएगा माइनस पच्चीस प्लस चार गुना वॉट बराबर हो जाएगा 125 के। वॉट की वैल्यू हो जाएगी डेढ़ सौ बटा चार, और डेढ़ सौ बटा चार का मतलब साढ़े सैंतीस परसेंट, ऑप्शन नंबर बी। साढ़े सैंतीस परसेंट, साढ़े सैंतीस परसेंट का मतलब क्या होता है भाई साहब? ऑप्शन नंबर कौन? Option number B. Next question की तरफ बढ़े। देखो इसमें कोई बड़ा बड़ा चीज नहीं था, जल्दी इसको देखिएगा अगले सवाल को। सर पता नहीं चल रहा है, मैथ में डेली अलग-अलग चैप्टर चल रहा है। कहाँ पे अलग-अलग चैप्टर चल रहा है? बेटा एक बात याद रखिए, मैं आपको डेली प्रैक्टिस करा रहा हूँ, मैं चैप्टर वाइज आपको पढ़ा ही नहीं रहा हूँ। हू टोल्ड यू कि मैं आपको चैप्टर वाइज पढ़ा रहा हूँ? यहाँ पे लिखा हुआ टॉप 30, यानी वो चुनिंदा 30 सवाल डेली लेके आ रहा हूँ। सुनो सवाल नंबर 7 देखना थोड़ा। हाँ जी, मिश्र धातु ए में धातु एक्स और वाई केवल पांच अनुपात दो के अनुपात में, यानी हमारे पास मिश्र धातु है। मिश्र धातु देखिए एक ऐसा सवाल कल भी हुआ था। जो बच्चे हमारे रेगुलर सेशन में आएंगे, आज भी आ रहे हैं, कल भी आ रहे हैं, परसों भी आ रहे हैं, वो ज्यादा सीख पाएंगे, क्योंकि मतलब होगा क्या, एक ही तरीके के अलग-अलग टाइप के सवाल मैं डेली बताऊंगा तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखिए सर एसएससी सीजीएल मेंस ये 12 सितंबर को सवाल आया है। अब यहाँ पे डेट मिसिंग है, आई थिंक ये दो हज़ार बाईस, सॉरी बीस या फिर 21 का रहा होगा। अब किसी एक डेट का रहा होगा, इसके लिए हम क्षमा चाहेंगे। अब कौन से डेट का रहा होगा मुझे उतना याद नहीं है, देखिएगा थोड़ा क्या लिखा हुआ है। मिश्र धातु ए में एक्स और वाई केवल पांच अनुपात दो में है। या तो एक मिश्र धातु ए है, उसमें एक्स और वाई का जो रेशियो है वो क्या है भाई साहब, एक्स और वाई का ratio five is to two है। आपने कहा हाँ हाँ, टोटल क्वांटिटी अगर 7 है तो 7 में से 5 भाग एक्स होगा और बाकी का 2 भाग कौन होगा, वाई होगा।
आगे, जबकि मिश्र धातु बी में उसका अनुपात तीन अनुपात चार, और मिश्र धातु अगर मैं बी की बात करूं, अगर मैं मिश्र धातु बी की बात करूं तो बी में क्या है, बी में जो हमारा एक्स और वाई का रेशियो है वो तीन अनुपात चार है, यानी एक्स अगर तीन भाग तो वाई हमारा चार भाग, यानी टोटल भाग क्या हो जाएगा भाई हमारा सात। बहुत बढ़िया। कहा क्या गया है, कहा आपसे ये गया है कि अब ए और बी को फोर इज टू फाइव में मिलाना, यानी ए के चार पार्ट और बी के पांच पार्ट को आपस में मिक्स करना है। अब आपसे क्या पूछा गया है कि अब ऐसा मिक्स करके एक धातु सी तैयार होता है। अब धातु सी तैयार करना है, किसको करना है, धातु सी को तैयार करना है। अब धातु सी को कैसे तैयार करना है, धातु सी को तैयार करने के लिए ए और बी को हमें फोर इज टू फाइव में मिलाना है, यानी ए के चार पार्ट और बी के पांच पार्ट को आपस में क्या करना है, मिक्स करना है। आपने कहा हाँ सर, आगे बोलो मास्टर। आगे का सीन ये है कि ऐसा करके जो सी बनेगा उसमें सी में एक्स का परसेंटेज क्या है। उदाहरण के तौर पे समझिए, आप समझिए हमारे पास ये दो बॉटल है, ए बॉटल जो है ये ए है, ये बी है, इसमें एक्स और वाई का ratio five is to two, इसमें एक्स और वाई का रेशियो थ्री इज टू फोर। अब इन दोनों को एक तीसरे जगह में मिलाना है। कैसे मिलाना है, फोर इज टू फाइव में, मतलब इसका अगर चार, इसको अगर हम चार बार उठाएंगे तो इसको पांच बार उठाना, और ये उठा के मिक्स करके एक पर न, एक नया मिक्सचर बनाना है, मिक्सचर सी, और जो मिक्सचर सी बनेगा उसमें एक्स का परसेंटेज बताना है। अच्छा एक बात बताओ, ये जो अलॉय बन रहा है वो किससे बन रहा है, ये जो अलॉय है धातु ए वो किससे किससे बना है, एक्स और वाई से बना है। अच्छा अलॉय वाई किससे बना है, ये बी किससे बना है, अलॉय बी भी एक्स और वाई से बना है। अच्छा अब दोनों में एक्स और वाई का रेशियो अलग अलग है, अब दोनों को मिक्स करके एक तीसरा वो तीसरा आइटम बनाना है, और जो तीसरा आइटम बनाना है उसको कहेंगे हम सी। अच्छा दोनों को किस रेशियो में मिक्स करेंगे, फोर इज टू फाइव में, यानी पहले वाले का चार भाग और दूसरे वाले का पांच पार्ट। अब ध्यान से एक बात समझिएगा, अब पहले वाले का चार पार्ट लीजिएगा, यानी ऊपर वाले में देखो सबसे पहले आप देखें ना क्या है, जब आप किसी भी दो अलग अलग आइटम को अलग रेशियो में मिक्स करना चाहते हैं, ए और बी को मिक्स करना चाहते हैं फाइव इज टू फोर में, तो पहला स्टेप आपका ये होगा कि आप दोनों के टोटल क्वांटिटी को सेम कर दीजिए। यहां दोनों का टोटल क्वांटिटी सात, यहां सात, दोनों सेम है। अगर सेम नहीं रहता तो सेम कर देते। नेक्स्ट स्टेप, आप ऊपर चार से गुना कर दो और नीचे पांच से गुना कर दो। अब आप कहोगे ऊपर चार और नीचे पांच से क्यों गुना किया? ऊपर अगर मैं चार से गुना करूंगा तो देखिएगा टोटल क्वांटिटी आपका अट्ठाईस हो जाएगा, जिसमें से एक्स बीस और वाई आपका आठ। टोटल क्वांटिटी अगर आपका नीचे वाला जो है वो आपका पैंतीस हो जाएगा, और पैंतीस में पंद्रह आपका एक्स और भाई साहब पांच चौके बीस आपका वाई हो जाएगा। दोनों को मिक्स करो, चलो दोनों को मिक्स करो, मिक्स करो, मिक्स करो, मिक्स करो। जब दोनों को मिक्स करोगे तो एक्स कितना होगा, बीस और पंद्रह पैंतीस।
और भाई साहब अगर मैं बोलूं y कितना होगा तो 20 और सॉरी 20 और 8 28, अगर आप दोनों को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा भाई साहब, ये 5 और 4 9, यानी आप कहोगे दोनों को जोड़ेंगे तो 63, यानी टोटल क्वांटिटी अगर 63 होगी तो तिरसठ में से 35 एक्स होगा और 28 वाई होगा। अगर आपसे पूछा गया कि बताओ एक्स का कितना परसेंटेज है सी में, तो आप कहोगे सीधे सीधे पैंतीस बटा तिरसठ गुणा सौ, यानी सात बटा नौ गुणा सौ, सात सौ बटा नौ सवाल को उत्तर, सॉरी सात कह रहा हूं, पांच बटा नौ गुणा सौ, पांच बटा नौ गुणा सौ, और पांच बटा नौ गुणा सौ का मतलब पचपन पूर्णांक पांच बटा नौ परसेंट। ऑप्शन नंबर कौन? Option number D. थोड़ा सा कठिन है ये, आराम से तो बनेगा नहीं है। हाँ जी, थोड़ा सा तो कठिन है। रघु भाई कह रहे हैं पचपन पूर्णांक पांच बटा नौ, बिल्कुल सही है रघु भाई, थोड़ा सा तो कठिन है, हल्का सा कठिन है, लेकिन भाई आप इसको अगर एक दो बार देखोगे तो समझ जाओगे। मैं एक दो बार बताने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मुझे लगा बच्चे खिसकने लगे, तो मैंने कहा छोड़ो कोई बात नहीं, क्या करें। लेकिन सर आपका कर्तव्य क्या होता है? आपका कर्तव्य होता है चीजों को लास्ट तक सुनना। सारे बच्चे जो हैं वो कॉन्सेंट्रेट होके नहीं सुन पाते हैं, ये भी बात सही है कि सारे बच्चों का रिजल्ट भी नहीं हो पाता है, तो ये एक दिक्कत वाली बात है हर बच्चों में। हाँ, आपसे एक विनम्र निवेदन ये होगा, अगर आपको इच्छा करे सेशन शेयर करने की तो करना, ना करे कोई बात नहीं, लेकिन क्लास में रेगुलर बने रहना। जब आप बने रहते हो ना तो हमें अच्छा लगता है। जी बिल्कुल, बढ़े आगे। कोई व्यक्ति अपन समान गति के 60% से चलता है। अच्छा, कोई भी व्यक्ति अपनी गति के 60% से चलता है, 60% का मीनिंग क्या होता है सर? 60% का मीनिंग होता है तीन बटा पांच, साठ बटा सौ यानी कि तीन बटा पांच। तो कोई व्यक्ति अपनी मूल्य गति के तीन बटा पांच से साठ परसेंट से चला यानी कि तीन बटा पांच से चला। इसका साफ मतलब है कि कोई व्यक्ति अगर अपनी ओरिजिनल स्पीड को पांच रखेगा तो भाई वो पांच के जगह तीन से चलना शुरू कर दिया। ठीक है, बात समझने की कोशिश करिएगा। रघु भैया कह रहे सवाल का उत्तर दो पूर्णांक एक बटा दो सही है, बिल्कुल पांच बटा दो घंटा या ढाई घंटा या दो पूर्णांक एक बटा दो घंटा, दोनों सही है। रघु भैया के सवाल का उत्तर आ रहा है, बाकी लोग कहाँ हैं सर? आप लोग वेयर आर यू मैन? चलो बढ़िया सर, ऐसा है साफ साफ कहा गया है कि आपने साफ साफ कहा कि कोई व्यक्ति अपनी गति का साठ परसेंट से चलना शुरू किया, यानी कोई व्यक्ति अपनी गति के तीन बटा पांच से चलना शुरू किया, यानी अगर उसकी ओरिजिनल गति पांच है तो पांच के जगह तीन से चलना शुरू किया। जो बेसिक वाले बच्चे वो ये सोचे अगर उसकी गति पहले सौ परसेंट थी तो अब उसकी गति सिक्सटी परसेंट हो जाएगी, और सौ और सिक्सटी का रेशियो निकालिएगा तो फिर से पांच अनुपात तीन आएगा। कोई व्यक्ति अगर अपने स्पीड को पांच से तीन करेगा तो याद रखिएगा उसका लगने वाला टाइम जो है वो पक्का पक्की तीन से पांच हो जाएगा, क्योंकि अगर डिस्टेंस सेम है तो स्पीड के रेशियो का उल्टा टाइम का रेशियो होता है।
अगर कोई व्यक्ति एक जगह से किसी दूसरी जगह जाने में, एक जगह से किसी दूसरी जगह जाने में भाई साहब अपना जो भी समय लगाता है, जो भी स्पीड रखता है, जैसी वो जिस रेशियो में स्पीड को चेंज करेगा उसके उल्टे रेशियो में टाइम चेंज हो जाएगा। स्पीड को दो से तीन कर देगा, टाइम तीन सौ दो हो जाएगा। उसी प्रकार से देखिएगा इसने क्या किया, अपने ओरिजिनल स्पीड को पांच से तीन कर लिया, तो इसका लगने वाला टाइम तीन से पांच हो जाएगा। यानी पहले अगर ओरिजिनल स्पीड में टाइम तीन लग रहा होगा तो अब इस, इसके नए वाले स्पीड से टाइम पांच लग रहा होगा, जिसके कारण आप ध्यान से देखेंगे तो ये व्यक्ति जो है वो दो यूनिट अधिक समय लगा रहा है। अगर इसका ओरिजिनल टाइम तीन है तो अब ये टाइम पांच लगाने लगा, यानी ये कितना ज्यादा टाइम लगाने लगा, दो ज्यादा टाइम लगाने लगा। लेकिन सवाल ने कहा कि इसने दो नहीं, एक घंटा चालीस मिनट ज्यादा लगाया है। एक घंटा चालीस मिनट को हम सौ मिनट बोलते हैं, तो दो बराबर सौ मिनट के, तो एक बराबर पचास मिनट के, और तीन बराबर किसके होगा, तीन बराबर पचास तिहाई डेढ़ सौ मिनट के। और डेढ़ सौ मिनट को अगर आप आवर में बदलोगे तो ये डेढ़ सौ बटा साठ है, और यानी कि पांच तिहाई पंद्रह और पांच, सॉरी तीन पच्चे पंद्रह और तीन दूना छह, यानी सवाल का उत्तर तीन बटा दो घंटा। और इसी को बोलेंगे दो पूर्णा, सॉरी तीन बटा नहीं, पांच बटा दो घंटा, क्षमा चाहेंगे, पांच तिहाई पंद्रह और भाई साहब प-, प-, तीन दूना छह, यानी पांच बटा दो, और पांच बटा दो का मतलब दो पूर्णांक एक बटा दो घंटा। ऑप्शन नंबर कौन, ऑप्शन नंबर ए। हाँ या ना, देख लीजिए ना सर, डेढ़ सौ मिनट को हम बस आवर में बदलें तो डेढ़ सौ मिनट को आवर बदलिएगा, डेढ़ सौ बटा साठ, यही सवाल का उत्तर है। और क्या सर आप लोग सर, ऐ सर, सर, ए सर, ऐसे करिएगा सर, गायब हैं सर आप लोग सर, यस सर। और सर आप लोग बहुत लोग जो सर सेशनवा को लाइक नहीं किए हैं सर, सेशन पे लाइक अभी मात्र बना हुआ है सात, ले मन करे बना देना। बड़े लिखा हुआ अपनी समान गति, अरे यार सेम क्वेश्चन दो बार आ गया। हम्म, ये क्वेश्चन एक एच डब्ल्यू है और ये वाला क्वेश्चन यहां से देखिएगा, ये एच डब्ल्यू है, इसको लास्ट में दूंगा, ठीक है, लास्ट में बताऊंगा, देखिएगा। ए किसी काम का तीस, ए किसी काम के बा-, काम, सॉरी, ए किसी कार्य के भाग को तीस दिन में कर सकता है। ये क्वेश्चन लास्ट क्लास में आपके लिए होमवर्क के रूप में दिया गया था, ठीक है। ये क्वेश्चन लास्ट क्लास में आपके लिए क्या दिया गया था, होमवर्क के रूप में दिया गया था। आप लोगों ने अवश्य से किया होगा, नहीं किया तो कोई बात नहीं, मैं बता रहा हूँ। और आप लोगों में से कुछ बच्चे जो हैं वो लगातार फ्लक्चुएट कर रहे, आ रहे, जा रहे, आ रहे, जा रहे, आ रहे, जा रहे। या तो सर आ जाओ या तो सर चले जाओ, दोनों में से एक काम कर लो। आए हो तो कंसंट्रेशन बना के पढ़ाई करोगे ना सर, ध्यान से देखो सर, बहुत बढ़िया सर, देखो सर लिखा हुआ है सर, जो लोग बच्चे अभी आए हैं वो सेशन को लाइक करने का मन हो तो कर देना, ध्यान से देखना। ए किसी कार्य के भाग को तीस दिन में कर सकता है, ए जो है वो किसी काम को तीस दिनों में कर सकता है।
हमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम ध्यान से देखें तो बी उसी काम का दो बटा पांच हिस्सा, तिवारी भैया कह रहे हैं हाय सर, हेलो बेटा। बी उसी काम का दो बटा पांच हिस्सा चौबीस दिन में कर सकते हैं। तो एक बड़ी प्यारी सी चीज यहां पे निकल के आती है कि मान लो बी किसी काम का दो बटा पांच हिस्सा चौबीस दिन में करेगा, यानी अब दो से चौबीस को काटेंगे बारह बार में, यानी बी उस काम का पूरा हिस्सा बारह पंचे साठ दिन में करेगा। बिल्कुल, बी किसी काम का दो बटा पांच हिस्सा चौबीस दिन में करता है, तो बी पूरा काम कितने दिनों में करेगा? तो बी गुना दो बटा पांच बराबर चौबीस के है, तो बी बराबर साठ के है, यानी बी इस काम का पूरा हिस्सा साठ दिन में करेगा। तीस और साठ का एलसीएम क्या होता है? साठ। और इसी हिसाब किताब से हम देख सकते हैं कि हमारे किसकी एफिशिएंसी, ये ए तीस दिन में साठ लड्डू बनाएगा, एक दिन में दो, यानी ए की एफिशिएंसी दो है। आ, बेसिक से स्टार्ट कब करोगे? बेसिक से भी स्टार्ट कर देंगे यार, क्या दिक्कत है। और बी साठ दिनों में साठ लड्डू बनाता है, एक दिनों में एक, यानी बी की एफिशिएंसी एक और ए की एफिशिएंसी दो है। ए की एफिशिएंसी क्या है मेरे भाई? दो है, और बी की एफिशिएंसी क्या है मेरे भाई? बी की एफिशिएंसी एक है। वे एक साथ साठ दिन तक काम करते हैं। ए प्लस बी आया और एक साथ साठ दिन तक काम किया, यही है ना, साठ दिन तक नहीं बीस दिन तक, क्षमा चाहेंगे। ए प्लस बी आए और ए प्लस बी ने एक साथ बीस दिन काम किया। सर एक बात मेरे को समझ में नहीं आ रहा, वे बीस दिन तक एक साथ काम करेंगे तो काम ही पूरा हो जाएगा। हाँ क्यों? अगर वो अगर ऑब्वियस ही बात है, अगर वो एक साथ काम करेंगे कितने दिनों तक, बीस दिनों तक, तो बीस तिहाई साठ, टोटल वर्क तो पूरा हो गया सर। ले यहाँ पे बीस दिन से ज्यादा काम ही नहीं करना, यहाँ पे क्वेश्चन में फॉल्ट है, ये क्वेश्चन में एरर है, क्षमा चाहेंगे, इस क्वेश्चन में एरर है। ये वाला सवाल देख लीजिए, इसमें तो अवश्य एरर नहीं होगा, <laughs> इसको अच्छे से कर सकते हैं। रेनू 50 किमी प्रति घंटा की गति से चल रही ट्रेन ए में बैठी है। रेनू जो है वो किसी ट्रेन में बैठी है और वो ट्रेन चल रही है 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। आगे देखिएगा, लिखा है एक ही लंबाई से तीन गुणा अधिक लंबाई का, यानी ट्रेन ए की लंबाई अगर मान लो ट्रेन ए की लंबाई अगर एक्स है तो ट्रेन बी की लंबाई क्या हो जाएगी, थ्री एक्स। जी हाँ, एक ट्रेन ए की लंबाई से तीन गुणा अधिक एक और ट्रेन जो बी है उसके विपरीत दिशा में, मतलब वो ट्रेन जा रही है इस दिशा में तो उसके विपरीत दिशा में आ, आ रही है और वो पंद्रह सेकंड में पार कर देती है, और उसी विपरीत दिशा में उसे पंद्रह सेकंड में पार कर देती है, मतलब उसके ठीक विपरीत दिशा में उसको फिफ्टीन सेकंड में पार कर देती है। बहुत बढ़िया। अब लिखा हुआ है ट्रेन बी की गति है, अगर ट्रेन बी की गति अगर है कितना भाई साहब, अंठावन किमी प्रति घंटा, तो ट्रेन ए की लंबाई ज्ञात करें। इस सवाल को बहुत ही बेसिक से मैं समझाऊंगा, प्लीज रुक जाना।
एक बात बताइए, यहाँ पे एक क्लू दिया हुआ है, क्लू ये दिया हुआ है कि भाई साहब एक ट्रेन जो है वो पंद्रह सेकंड में पार करती है। ठीक है, ये ट्रेन पंद्रह सेकंड में किसको पार करती है, कोई मुझे बताएगा? ये ट्रेन जो है वो पंद्रह सेकंड में पार करती है, किसे पार करती है? उसे पार करती है, उसे पंद्रह सेकंड में पार करती है। ये उसे शब्द किसके लिए इस्तेमाल हुआ है? सवाल का उत्तर अनुज तिवारी कह रहे हैं एक सौ अस्सी होगा। बिल्कुल नहीं भाई साहब, बिल्कुल नहीं भाई साहब, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। गलती से भी अगर आप ये सोच रहे हैं उसे का मतलब दूसरे ट्रेन को तो है, तो आप गलत सोच रहे हैं। उसे का मतलब यहां पूरा साक्षात रेणु जी को है। जी हां, यहां पे कौन पार कर रहा है? ट्रेन बी पार कर रहा है। किसको पार कर रहा है? रेणु को पार कर रहा है। रेणु एक लड़की है, रेणु एक व्यक्ति है, और एक व्यक्ति को पार करने में ट्रेन को केवल अपना लेंथ चलना पड़ता है, यानी पंद्रह सेकंड में जो ट्रेन बी है वो केवल अपना लेंथ चलेगा, यानी कि three x. Point number one. दूसरा, रेणु को पार करने में ट्रेन की स्पीड क्या होगी? देखिए, अगर रेणु खड़ी रहती तो लिटरली ट्रेन बी का स्पीड अंठावन किलोमीटर प्रति घंटा था और ट्रेन बी का स्पीड अंठावन था, तो रेणु को पार करने में अंठावन ही स्पीड रह जाता। लेकिन चूंकि रेणु किसी ट्रेन में बैठी है और उस ट्रेन का स्पीड 50 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसका मतलब साफ साफ है कि रेणु के पास भी अब स्पीड है। अब देखिए, हम एक साथ दो स्पीड पे काम नहीं कर सकते हैं, या तो हम दोनों स्पीड को जोड़ेंगे या दोनों स्पीड को घटाएंगे, तभी हम सवाल बनाएंगे। यहां कौन सा केस होगा? क्योंकि दोनों एक दूसरे के विपरीत दिशा में चल रहे हैं तो दोनों स्पीड जुड़ जाएगा और स्पीड हो जाएगा 108, 50 प्लस अंठावन 108। और चूंकि आपको पता है ये सेकंड में है और ये किलोमीटर पर आवर में है, तो इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए हम पांच बटा अठारह से गुणा कर देंगे। अब आप ये भी ध्यान से देख पा रहे होंगे कि 18 से अगर मैं इसको काटूंगा तो ये छह बार में चला जाएगा, और मैं ये भी देख रहा हूं कि तीन से इसे मैं काटूंगा पांच बार में चला जाएगा। एक्स की वैल्यू क्या आ रही है? छह पंचे तीस और तीस पंचे डेढ़ सौ, यानी एक्स की वैल्यू तो साक्षात 150 आ रहा है। 150 का मतलब ऑप्शन नंबर कौन? ऑप्शन नंबर डी है। बन गया सवाल। राघु भाई ने 150 का। अब आप बताओ राघु भाई, इस सवाल में कोई जान नहीं है, हड्डी भी नहीं है, तुरंत बन गया, लेकिन इसमें टिपिकल पॉइंट कितने कितने। पहला पॉइंट, लड़का ये समझ सकता है कि ये दूसरे ट्रेन को क्रॉस कर रही है और उस समय एक्स और फोर थ्री एक्स, यहाँ पे फोर एक्स ले सकते हैं। यहाँ पे मेन पॉइंट यही है कि आप गलती से ये समझेंगे कि पहली ट्रेन दूसरी ट्रेन को पंद्रह सेकंड में पार कर रही है तो दोनों ट्रेन का लेंथ जुड़ जाएगा, ये x plus three x four x हो जाएगा। नहीं, पहली ट्रेन दूसरी ट्रेन में बैठे हुए आदमी को पार कर रही है, रेनू को पार कर रही है। तो रेनू एक आदमी, एक आदमी को पार करने में ट्रेन को कितना समय लगता है भाई साहब? केवल कितना चलना पड़ता है? केवल अपना लेंथ। अच्छा, आप लोगों में से किसी ने अभी तक सेशन को अगर लाइक नहीं किया तो कर देना यार, आप में से किसी ने भी अभी सेशन को लाइक नहीं किया तो कर देना यार, अगर आपका इच्छा करे तो, ठीक है। और बहुत ही अंडरस्टैंडिंग क्वेश्चन था, अगर आप समझ पाते तो सवाल बना पाते। बड़ा प्यारा सवाल है। एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा एक्स स्क्वायर सात है तो एक्स क्यू प्लस एक बटा एक्स क्यू का मान क्या होगा? जल्दी करके देखिएगा। मैं यहाँ पे पूरा वो खोल दूं, इनका खाता खोल दूं, x plus one by x की वैल्यू अगर डी है तो याद रखना x square plus one by x square इसकी वैल्यू हो जाएगी डी स्क्वायर माइनस टू, और साथ ही साथ x cube plus one by x cube की वैल्यू क्या हो जाएगी d cube minus three d. यार याद रख लेना, ये तीनों पॉइंट जिसको याद है वो इस सवाल को इजीली बना पाएगा, ठीक है। आ जाओ भाई, अट्ठारह कह रहा है रघु भाई, अब देखते कितना सही कितना गलत है। सर एक बात मैं आपसे पूछना चाहूंगा, जो लोग मेरी क्लास को रेगुलर देख रहे हैं, मतलब जो आज देखे हैं, सर आप ही बताएं कि क्लास आपको कैसी लग रही है। अवश्य आप बताते हैं सर तो हमें अच्छा लगता है। कंटेंट कैसा लग रहा है, कि आपको लग रहा है कि क्वेश्चन थोड़े से अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। हाँ, बच्चा लिख रहा है कि सर आप मैथ्स के चैप्टर बेसिक से कब कराएंगे? सर अभी सीएचएसएल की तैयारी स्टार्ट की है। सबसे पहले तो एक बात मैं बताऊं, आज रात को नौ बजे मैं ट्रेन प्रॉब्लम कराऊंगा, बेसिक से, बेसिक से एडवांस कराऊंगा। रात को कितने बजे? रात को कराऊंगा नौ बजे, ठीक है। रात को नौ बजे ट्रेन प्रॉब्लम होने वाला, बहुत ही प्यारी क्लास है। रात को नौ बजे से ट्रेन प्रॉब्लम, ठीक है। कौन सा प्रॉब्लम? ट्रेन प्रॉब्लम। बहुत बढ़िया। देखो भाई सबसे पहले क्या है, यहाँ x square plus one by x square इसका मान दिया हुआ है सात, यानी डी स्क्वायर माइनस टू की वैल्यू सात दी है। अगर डी स्क्वायर माइनस टू की वैल्यू सात दी है, ऊपर चलिए sir, d square minus two की वैल्यू अगर सात दी है तो यहां से डी स्क्वायर का मान सात और दो नौ हो जाएगा, और यहीं से डी का मान एग्जैक्ट तीन हो जाएगा। बन गया ना। अगर x plus one by x d है तो x square plus one by x square d square minus two और x cube plus one by x cube d cube minus three d. Sir d square minus two सात है तो डी स्क्वायर की वैल्यू नौ दो सात हो जाएगी, आप कहोगे हाँ। और यहीं से आप कहोगे कि d cube minus three d क्या होगा, ये होगा तीन का क्यू माइनस तीन गुणे तीन, यानी सवाल को उत्तर सत्ताईस माइनस नौ, यानी सवाल को उत्तर अठारह है। ऑप्शन नंबर कौन? ऑप्शन नंबर बी। हाँ, अरे भाई x cube plus one by x cube निकालना है तो x cube plus one by x cube अगर आपको निकालना है, इसका साफ साफ मतलब है, देखो बात समझो, अगर आप x cube minus x cube plus one by x cube निकालते हो तो उसके लिए चाहिए d cube minus three d, इसके लिए हमें चाहिए डी, डी था ही नहीं, हमने सोचा ये इसका मान दिया है सात, तो यहां से डी का मान तीन निकाला, यहां पुट कर दिया, बन गया सवाल, पट से हेडशॉट। अगर आप चाहते हैं एक और ऐसा ही सवाल करना तो मुझे कमेंट करें, मैं तुरंत एक और ऐसा सवाल दे दूंगा सर।
क्या आपके मन में इच्छा है ऐसा ही सवाल एक और करने का? अगर आप में से किसी की इच्छा है कि सर सेम ऐसा ही एक और सवाल करने का, मैं तुरंत दे दूंगा। आप एक बार कह के देखिए। रघु भाई कह रहे हैं जी सर, रघु भाई साहब दो बच्चों ने कहा यस सर, बहुत बढ़िया सर, सर बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आपका दिल है सवाल करने का और मैं किसी का दिल नहीं तोड़ता। जी हाँ, अब मैं किसी का दिल नहीं तोड़ता। एक जमाना था जब भी मैं दिलों से खेला करता था, वो जमा मतलब मैं ऐसी शायरी कर रहा हूँ यार, मेरे को सच, सच मत समझ लेना। मेरी शक्ल देख के तुम्हें लगता है कि मेरे को किसी ने आज तक भाव दिया होगा, किसी ने नहीं दिया। ओ my God, ये सारे ऑप्शन आपस में गोल हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, और बस मैं एक चेंज करूंगा, सब कुछ रेडी हो जाएगा मामला। तो बस एक छोटा सा चेंज है, बहुत ही स्लाइट सा चेंज है। चेंज बस यहां पे ये है, इसको आप चौदह कर लो ना, अब बनाओ, चलो जल्दी करना भाई। सेशन को और लाइक भी कर देना यार, लाइक भी करना होता थोड़ा थोड़ा। अरे क्या लिख रखा है बच्चे ने? वाह सर जी, लग रहा है आप किसी के दिल से खेलोगे। किसी के दिल से नहीं खेलूंगा यार। बावन बहुत बढ़िया। रघु भैया ने सबसे पहले सवाल को उत्तर दिया, दूसरे अनुज भैया, दोनों बावन कह रहे हैं। एक बात और याद रख लीजिएगा, आज रात में नौ बजे से आपकी क्लास मैराथन होने वाली है, बिल्कुल बेसिक से ट्रेन प्रॉब्लम, ठीक है? आ जाओ भाई, यहां पे देखना, यहां पे आप x square plus one by x square होता है डी स्क्वायर माइनस टू, इसकी वैल्यू चौदह है, तो यहां से डी की वैल्यू क्या आएगी? देखो डी स्क्वायर की वैल्यू सोलह आएगी और डी की वैल्यू चार हो जाएगी। और सवाल का उत्तर चार का क्यू माइनस तीन गुणा चार, यानी चौसठ में से बारह चला गया, बावन हो जाएगा, फिफ्टी टू सवाल का उत्तर है। क्या है भाई साहब? सर कब होगी ये क्लास? सर आज ही होगी, आज रात नौ बजे इसी चैनल पे, आज रात नौ बजे इसी चैनल पे आपकी मैराथन होने वाली है, जरूर से जरूर आ जाना। भाई साहब लिखा हुआ है, ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है, ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है, लिखा हुआ है x plus sixteen divided by x that is must be equals to eight, then find out the value of x cube plus one. Tell me sir, जल्दी करके दिखाइयो। सिक्सटी फाइव कह रहे हो? श्योर, चलो मान लिया। अनुज भाई भी सिक्सटी फाइव कह रहे हैं, दो बच्चों ने सिक्सटी फाइव कह दिया। देखते हैं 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 देखते हैं। पहले तो मैं आपसे ये कहना चाहूंगा, आखिर ये है क्या, ये समझिए। ये एक वैल्यू पुटिंग है। अगर x प्लस सोलह बटा x बराबर आठ के, तो याद रखिएगा इस केस में x की वैल्यू सीधे चार है।
होता क्या है, ऊपर जो नंबर है ना उसके अंडर रूट के बराबर x की वैल्यू होती है। आपने जैसे ही कहा x plus सोलह बटा एक्स आठ के, तो याद रखिएगा ये इसके अंडर रूट का डबल है। सोलह का अंडर रूट चार, चार का डबल आठ है। आपने x की जगह खाली चार पुट कर दीजिए। जैसे ही चार पुट करिएगा ना सर, चार प्लस सोलह बटा चार, ये तो चार है ही, सोलह बटा चार भी चार होता है, चार प्लस चार या आठ हो गया। आप तुरंत पकड़ पाएंगे x की वैल्यू चार है। अब देखिएगा सर क्या होगा, निकालना है एक्स क्यू प्लस वन यानी चार का क्यू प्लस वन, चौसठ और एक पैंसठ सवाल का उत्तर है। जो ऊपर है उसका अंडर रूट निकाल देना और उसका डबल अंडर रूट निकाल देना, वही उत्तर है। क्योंकि देखिए अंडर रूट का डबल यहां पे लिखा गया है। उदाहरण के तौर पे आप समझ लीजिए, देखिएगा सर, उदाहरण के तौर पे समझिए, कोई आपसे कहता है y प्लस नौ बटा y, इसका मान छह किसी ने कह दिया, y प्लस नौ बटा y का मान छह कह दिया, बताओ तो y की वैल्यू क्या होगी? Y की वैल्यू थ्री, बिल्कुल सही है। अनुज भाई और कौन सा है, रघु भाई, बस दो ही सवाल को उत्तर देंगे, बाकी लोग कहाँ घुस गए यार। आ जाओ जल्दी से, तीन बोल दो यार, क्या दिक्कत है। तीन प्लस नौ बटा तीन छह, तो ऑब्वियस सी बात है y की वैल्यू तीन हो गई, क्या दिक्कत है, आ जाओ यार। देख रहे हैं यहाँ पे एक्स गुणा three minus two divided by x and that is must be equals to three by x, तो आपको बताना है x cube minus one by x cube क्या होगा। बढ़िया सवाल है, आप कर सकते हो। हम्म, मैराथन कब तक चलेगी? मैराथन बस डेढ़ दो घंटे की मैराथन है, ज्यादा नहीं है, वही साढ़े दस तक चलेगा, साढ़े दस ग्यारह तक। चलो ये क्वेश्चन ना मेरी तरफ से आपके लिए होमवर्क है, आप इसको करो और करके मुझे दिखाओ, मतलब करके मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में उत्तर डाल देना। आज के लिए मैं इतना ही रख रहा हूँ, मिलूंगा नेक्स्ट डे यानी कि कल, तो और भी ज़्यादा चर्चाएं करूंगा। आप सभी स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, घर पे रहें, खूब पढ़ाई करते रहें और सेशन वेशन शेयर कर देना। कल मुझे क्लास में और बच्चे चाहिए, ठीक है। याद रख लेना इसमें कुछ नहीं है, बस x को उधर ढकेलना है। सीधे सीधे आपको मिलेगा थ्री एक्स माइनस टू बराबर तीन बटा एक्स। आप और तेज हैं तो देख लीजिएगा थ्री एक्स माइनस तीन बटा एक्स बराबर दो के और x minus one by x बराबर है दो बटा तीन के, ठीक है। बस यही कहानी है, ये आपको करके आना है। कैसे? भाई बच्चा कह रहे टॉप थर्टी, भाई टॉप थर्टी देखो एक दिन में तीस क्वेश्चन तो हो नहीं पाते हैं, इसीलिए नहीं हो पाता है क्योंकि यार वो मोमेंट बन नहीं पाता है। मैं चाहता भी हूँ कि थोड़ा जल्दी करूँ तो होता ये है कि आप लोग के साथ आप लोग थोड़ा धीरे चलते हो।
हाँ टॉप थर्टी मैंने नाम रखा है भाई, तीस हो नहीं पाते। हाँ मैं कुछ कुछ होमवर्क अगर आप ये आप साथ दोगे तो तीस हो भी जाएगा। देखो थोड़ा बच्चों का फ्लो बढ़ जाएगा तो मैं थोड़ा सा और आप कहेंगे मुझे एक के जगह डेढ़ घंटा खींच लूंगा। पर अभी बच्चे थोड़ा कम है और कंटेंट इतने अच्छे अच्छे हैं, मैं नहीं चाहता ये कंटेंट अभी कम बच्चों के पास जाएगा तो थोड़ा सही रहे। अभी कंटेंट एक से एक कंटेंट रखा हुआ देख लो, एक से एक अभी क्वेश्चन भरा पड़ा मैंने बना के रखा है, देख लो। अभी ऐसे ऐसे सवाल मैंने बनाए हुए हैं ना, मतलब ऐसे ऐसे सवाल ये बहुत सारे ऐसे तीस सवाल पड़े रहते हैं। तो यार अभी है क्या कि मैं खुद ज़्यादा समय दे दूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं ज़्यादा देने में। इसके बाद मेरी कोई क्लास नहीं और मैं चाहता हूं कि मैं समय दूं, लेकिन आप थोड़ा सा आपका सपोर्ट अब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बेटा। अब आप सपोर्ट इतना दिखाइएगा, अगर आपको लग रहा है कि सर आपके लिए कुछ कर रहे हैं, अगर आपको लग रहा है कि क्वेश्चन का एक से एक अच्छा अच्छा लेवल आपको मिल रहा है, तो प्लीज़ अपने बच्चों अपने दोस्तों को जोड़िएगा प्लीज़। आइए इस सवाल को कर लेते हैं जब इतना रुके हैं तो। X minus one by x अगर d है तो याद रखिएगा x cube minus one by x cube होता है d cube plus three d. और प्लीज आप सभी लोग जो हैं वो यहां से अवश्य बनाएं। सर दो बटा तीन का क्यू माइनस तीन गुणा दो बटा तीन, यही तो है। कैसे sir? Sir x minus one by x d के बराबर है, आपने कहा हाँ, तो x cube minus one by x cube क्या होगा? D cube minus d cube plus three d. अब डी के जगह दो बटा तीन पुट करो तो दो बटा तीन यानी दो बटा तीन का क्यू यानी कि आठ बटा सत्ताईस माइनस तीन गुणा क्या है, तीन गुणा दो बटा तीन यानी आठ बटा सत्ताईस माइनस दो, ये थोड़ा सॉरी सत्ता माइनस कह रहा हूं प्लस दो, ये थोड़ा बड़ा ही कैजुअल आएगा। सत्ताईस दूना चौवन और चौवन और आठ क्या होगा भाई, चौवन और आठ बासठ। सवाल का उत्तर बासठ बटा सत्ताईस, ऑप्शन नंबर कौन, option number D, option number कौन, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, आ जाओ। पंद्रह नंबर सवाल है, लिखा गया है x plus one by x का स्क्वायर अगर तीन है तो x की पावर छह प्लस x की पावर माइनस छह का मान क्या होगा, माइनस छह का मान क्या होगा। बहुत आसान सवाल है, याद रख लीजिए। अगर x plus one by x इसका होल स्क्वायर बराबर दो के, इसका मतलब साफ साफ है कि x plus one by x का मान रूट थ्री है। X plus one by x का होल स्क्वायर अगर बराबर किसके, अगर बराबर तीन के। भाई प्रेम भाई कह रहे हैं हेलो सर, हेलो बेटा कैसे हैं आप, और बहुत लेट आए आप, आपको और जल्दी आना चाहिए था, गलत बात। देखो x plus one by x अगर बराबर है, इसका स्क्वायर तीन के बराबर है तो x plus one by x root three के बराबर, और इस केस से आप कहेंगे कि x की पावर छह माइनस वन के बराबर होता है। अगर कभी x plus one by x root three है, अगर कभी x plus one by x root three है तो इस केस में x की पावर छह हमेशा माइनस वन होगा। प्रश्न ने आपसे पूछा x की पावर छह और प्लस एक बटा x की पावर छह क्या होगा, ये आपसे पूछा गया है। आप कहेंगे कहां ये पूछा गया है, दूसरे जगह तो सर x की पावर माइनस छह आ रहा है। अरे सर x की पावर माइनस छह ही एक बटा x की पावर छह होता है, ठीक है, निगेटिव पावर खाली बटा में आता है। ये है माइनस वन और प्लस एक बटा माइनस वन, यानी माइनस वन और प्लस माइनस ऑफ वन दोनों को जोड़ेंगे, माइनस दो आएगा और माइनस दो आएगा। यहाँ पे कोई भी ऑप्शन काम नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ पे मिस्टेक हुई है लिखने में, ठीक है, कोई बात नहीं, सवाल का उत्तर माइनस दो है। सर रात की मैराथन में आएंगे? हाँ जी, रात की मैराथन में सभी लोग आए, जगराता करे, बहुत बढ़िया है। मैं टाइम फिर से बता रहा हूं, जो मैराथन की टाइम है रात नौ बजे है। मैं फिर से बोल दूं, मैराथन की टाइम जो है वो रात नौ बजे मैराथन है। ट्रेन प्रॉब्लम की बड़ी प्यारी मैराथन होने वाली है। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं कि अगर एक पर x plus one by x की वैल्यू अगर रूट थ्री है तो x की पावर साठ का मान क्या होगा? x की पावर साठ का मान क्या होगा? कोई है शूरवीर बताने वाला? कोई है शूरवीर बताने वाला तो बोल लो। क्या यार तुम लोगों ने अभी तक एक लाइक भी नहीं बढ़ाया, दस के दस लाइक पे अटके हुए हो। इतने देर में तो हम पचास साठ लाइक बढ़ा देते हैं। बिल्कुल बेसिक से पढ़ाऊंगा। तिवारी भाई कह रहे हैं अनुज तिवारी एक होगा, बिल्कुल बिल्कुल बेसिक से पढ़ाऊंगा यार, परेशान ना हो। x की पावर छह की पावर दस, सीधे सीधे सवाल का उत्तर है माइनस वन की पावर दस और माइनस वन की पावर दस वन होता है, बन गया। टिंग टोंग। भाई अभी तक भी एक, एक आधा लाइक तो बढ़ जाना चाहिए था ना, मात्र ग्यारह लाइक है, और बढ़ा लो थोड़ा सा, एक दो और। चलो तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट डे। और जाते जाते आज आपका होमवर्क देखो, इस सवाल को जो बना लेगा ना मेरे तरफ से डेयरी मिल्क है पक्का। ये सवाल जो भी करके मेरे को दिखाएगा सभी को मेरे तरफ से डेयरी मिल्क। कैसे मिलेगा डेयरी मिल्क वो मेरी जिम्मेवारी। तुम सवाल बनाओ, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, ठीक है। पिछले क्लास में किसने किसने कमेंट किया था मैं देख लूं। पिछले क्लास में कोई बच्चा सवाल को उत्तर दिया ही नहीं, क्योंकि यार क्योंकि पिछले वाला सवाल गलत था इसलिए वो not valid है। ये लेकिन वैलिड है, ये सही सवाल है, इसको करके आपको दिखाना है। चलो आज के लिए इतना ही। Thank you very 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 much. बच्चा कह रहा है कैसे देंगे सर? अरे दे देंगे यार, हम है ना, हम बहुत जुगाड़ू आदमी है, कुछ भी दे सकते हैं। लोग यहाँ बैठे बैठे दिल दे देते हैं, यहाँ डेयरी मिल्क है, दे देंगे ना, भेज देंगे ना, पढ़ाई तो करो।